प्रेरितों 18 अध्याय 24 से लेकर 28 तक वचनों को पढ़ेंगे। अपुल्लोस नामक एक यहूदी जिसका जन्म सिकंदरिया में हुआ था, जो विद्वान पुरुष था और पवित्र शास्त्र को अच्छी तरह से जानता था, इफिसुस में आया। उसने प्रभु के मार्ग की शिक्षा पाई थी और मन लगाकर यीशु के विषय में ठीक-ठीक सुनाता और सिखाता था, परंतु वह केवल यूहन्ना के बपतिस्मा की बात जानता था। वह आराधनालय में निडर होकर बोलने लगा, पर प्रिस्किल्ला और अक्विला उसकी बातें सुनकर उसे अपने यहाँ ले गए और परमेश्वर का मार्ग उसको और भी ठीक-ठीक बताया। जब उसने निश्चय किया कि पार उतरकर अखाया को जाए, तो भाइयों ने उसे ढाढ़स देकर चेलों को लिखा कि वह उससे अच्छी तरह मिले। और उसने यहाँ पहुंचकर उन लोगों की बड़ी सहायता की जिन्होंने अनुग्रह के कारण विश्वास किया था, क्योंकि वह पवित्र शास्त्र से प्रमाण दे देकर कि यीशु ही मसीह है, बड़ी प्रबलता से यहूदिया को सबके सामने निरुत्तर करता रहा। यीशु मसीह की नाम की महिमा हो। आज यहाँ अपुल्लोस नामक का एक व्यक्ति के बारे में हम देखने जा रहे हैं। अपुल्लोस कौन है? वो एक यहूदी था और सिकंदरिया में जन्म हुआ था करके हमने उसके बारे में यहाँ देख रहे हैं। वो एक अच्छा पवित्र शास्त्र को जानने वाला है, उसको समझाने वाला है, उसके बारे में यही वचन बताता है। वो एक यहूदी था, पवित्र शास्त्र के बारे में अच्छे से वो जानता था। जानकर चलो ठीक है मैं तो जानता हूँ करके वैसा नहीं रहा। वो क्या करता था, पवित्र शास्त्र को सब जगह पर जाकर वो प्रचार करता था, अच्छे से उस वचन के बारे में लोगों को सिखाता था। एक अच्छा विद्वान पुरुष था करके उनके बारे में लिखा है। देखिए, इतना अच्छे से वो करने वाला था, वो केवल सिर्फ इसी को ही जानता था, यूहन्ना बपतिस्मा के बारे में ही वो जानता था। वो जितना जानकारी पाया है उतना जानकारी में वो एक धुन के साथ रहा, एक सच्चाई के साथ रहा, एक मन लगाकर अपना कामों को वो कर रहा था। ऐसे एक आलसपन में ऐसा नहीं किया, एक मन लगाकर, एक उत्साहित मन से, आत्मा में गर्मा गर्म होकर वो प्रभु के लिए सेवकाई करता था। ये आकर यहाँ सेवकाई कर रहा था। एफेसी, एफेस में आकर वहाँ लोगों को, यहूदी लोगों को बीच में ये प्रचार कर रहा था, पवित्र शास्त्र के बारे में वहाँ बता रहा था। तब वहाँ एक आकिला प्रिस्किला करके उन दोनों उनको देख रहे थे। वो देख रहे थे, उनका आत्मा को लोग देख रहे, इतना उत्साहित है, इतना मन लगाकर वो प्रचार करता है, एक गरम को, एक पवित्र प्रेम को, एक पवित्र परमेश्वर के ऊपर एक प्यासा को लोग ने उनके अंदर ने पाया है, उसके अंदर ये लोग ने पाया है। तब इन लोग ने क्या किया, उसको अपने साथ उनको ले लिया, उनको और भी परमेश्वर का मार्ग क्या है, परमेश्वर का वचन में और भी क्या लिखा है, हर एक बातों को लोग ने सिखाया। देखिए अभी दूसरा कोई होते तो क्या करेगा, अपुल्लोस का जगह पर दूसरा कोई व्यक्ति होगा तो बहुत लोगों का आज ये है, ये तो मैं तो जानता हूँ, ये लोग क्या बोल रहे हैं, ये तो सब मैं जानता हूँ, ऐसा करके एक घमंड आ जाता है। थोड़ा बहुत वचन मालूम हो, होने लगता है, लोगों के अंदर इतना बड़ा घमंड आ जाता है। लेकिन जो व्यक्ति नम्रता से वचन को सीखते रहेगा, सीखते रहेगा, उसके ऊपर और भी अनुग्रह मिलते रहेगा, मिलते रहेगा। जो नम्र व्यक्ति है वो और भी परमेश्वर का वचन को पाएगा, प्रकाशन को पाएगा, और भी बहुत लोगों का आशीष का कारण रहेगा। जो व्यक्ति नम्र नहीं है, सीखने के लिए अपना मन नहीं खोलते हैं, तब वो लोग जरूर दूसरे को भी आशीष का कारण रह नहीं पाएगा। अगर सीखा है, चलो उनका प्रकाशन जो बहुत मिला है बस उतने में वो रह जाएगा। लेकिन जो व्यक्ति आखिरी तक सीखने के लिए तैयार है, नम्र है, वो जरूर आगे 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 बढ़ते रहेगा, अनुग्रह के ऊपर अनुग्रह पाते रहेगा, बल के ऊपर बल, ज्ञान के ऊपर ज्ञान, सामर्थ्य के ऊपर सामर्थ्य पाते रहेगा। ये पहले से ये यहाँ सामर्थ्य पाया हुआ एक व्यक्ति, एक सामर्थ्य व्यक्ति है, पवित्र शास्त्र के बारे में इतना अच्छे से जानने वाला व्यक्ति है, गर्मा गर्म रहता है, लेकिन इनके अंदर क्या है, अभी केवल इतना ही जानता है, यूहन्ना का बपतिस्मा के बारे में वो जानता है, इतना जानकारी पाया, उसी में वो सच्चाई रहता है। लेकिन अभी ये लोग ने क्या किया, यीशु मसीह का बपतिस्मा के बारे में, पवित्र आत्मा के बारे में लोग अच्छी तरह से सिखाया, अधिकार को सिखाया, क्योंकि यीशु मसीह के द्वारा हमें जो जो अधिकार मिला है, आत्मिक हथियार मिला है, आत्मिक अभिषेक मिला है, ये सब एक अधिकार है। उन लोग ने उसको अपने तरफ उसको ले लिया, अपने साथ ले लिया, उनको अच्छी तरह से सारा बातों को समझाया। और भी ये बात है, यीशु मसीह के द्वारा हमें ये सारा आशीष मिला है, इस अथॉरिटी मिला है, अधिकार मिला है, आप इसको भी जान लीजिए, ये सब विश्वास कीजिए, ये पवित्र शास्त्र में ये सब लिखा गया है, बताया गया है करके हर एक पवित्र शास्त्र से लोग ने उनको समझाया। वो भी क्या किया, ये तो सब मेरे को मालूम है, ऐसा नहीं कहा। वो भी नम्र होकर वो सीखा। सीखने के बाद वो लोग अगाया देश में लोग उनको भेज रहे, तब वहाँ भी वो जाकर छुप नहीं रहा। वहाँ भी जो यहूदी लोगों को बीच में जा रहा है, जाकर वो बता रहा है, पवित्र शास्त्र में जो जो यीशु मसीह के बारे में जो लिखा गया है, अनुग्रह के द्वारा जो लोग उद्धार पाए उनके लिए सहायक बनकर रहा, एक सहायता करता था, मदद करने वाला बन गया था। नहीं तो दूसरा बाकी यहूदी लोग क्या करते थे, नहीं यीशु तो नहीं है, अनुग्रह तो नहीं है, अनुक्रिया के द्वारा ही हम उद्धार पाएंगे, परमेश्वर को पास हमको जाना है, परमेश्वर का उद्धार को हमको पाना है तो हम मेहनत करना पड़ेगा, हम क्रिया करना पड़ेगा। ऐसा करके कामों पर वो लोग, कामों के बारे में लोग, व्यवस्था के बारे में उन लोग सिखाने लगा। तब ये जाकर क्या किया, सारा अनुग्रह का संदेश को इन लोग ने उसको सिखाया, अकिला प्रिस्किला ने सिखाया। तब देखिए लास्ट अंत में वही बोलकर वो वहाँ वो ये वचन ये हो रहा है, खत्म हो रहा है। तब वो क्या किया, जहाँ वो गया वहाँ यहूदी लोगों को वो बीच में जाकर वो लड़ाई करते हुए, मतलब उसको ये कर रहा है, निश्चय जानकर वो जान लिया है, हाँ ये ऐसी निश्चय है करके वो अपने अंदर निश्चय करने के बाद लोगों को वो बता रहा है, निडर होकर कह रहा है, नहीं आप लोग सब झूठ बोल रहे हो, अनुग्रह के द्वारा उद्धार मिलता है, अनुग्रह के द्वारा जो विश्वासी बने लोगों को परमेश्वर का उद्धार मिला है करके उनको वो सपोर्ट करने लगा, सहायता करने लगा। जहाँ भी जाता था ऐसे लोगों को ये मददगार बन गया। देखिए ऐसे ही नम्र लोग जरूर बहुत लोगों का आशीष का कारण बन जाते। मुझे सब कुछ मालूम है, ऐसा करके जो अपना मन का द्वार को जो व्यक्ति बंद कर देता है वो जरूर वो आगे नहीं बढ़ पाएगा। आज हमारा मन कैसा है, आज हमारा आत्मा में हम कैसा रहते हैं, ये परमेश्वर आज जानते हैं। आज हमारे अंदर से भी बहुत ऐसे अपुल्लोस को हम खड़ा करना है। आज आपके सामने जो व्यक्ति को परमेश्वर लेके आ रहा है उसको आप सही सच्चाई उसको देते रहिए, सही प्रकाशन उसको बांटते रहिए, पवित्र आत्मा का अभिषेक उनको पाने के लिए आप उनको सिखाइए, समझाइए। यीशु मसीह का अधिकार को हमको समझाना पड़ेगा। यीशु मसीह का अधिकार क्या है, पवित्र आत्मा का सामर्थ्य क्या है, वो सब हम लोगों को सिखाना पड़ेगा, समझाना पड़ेगा। जरूर लोग छुटकारा पाएंगे, आशीष पाएंगे, अनुग्रह पाएंगे और भी नए नए लोगों को लेकर आएंगे। देखिए, एक व्यक्ति है, आज बहुत लोग ऐसे सोचते हैं ना, एक व्यक्ति से हम क्या जाकर बताएंगे, क्या प्रचार करेंगे, ऐसा करके बहुत लोग क्या कर देते हैं, उसको साइड कर देते हैं। लेकिन सेवकाई देखिए, एक अपुल्लोस वो आज उठाया, कितने लोगों को वो आशीष का कारण बना। अगर उन लोग उस दिन अपने साथ में उनको नहीं बुलाया, उनको ये सारा बातों को नहीं बताया, जरूर वो उसी में रह गया होगा। परमेश्वर तो उनको और दूसरे के द्वारा जरूर सिखाए होंगे, लेकिन ये अकिला प्रिस्किला उस आशीष को लोग खोए होंगे। लेकिन देखिए, इन लोग ने बुलाया, अपने साथ ले लिया। अब और भी इसके अंदर जो आत्मा का गरम को लोग ने देखा, दून को देखा, और भी अच्छी तरह से उनको समझाया, अच्छी तरह से उन अधिकार को लोग ने समझाया, उसके अंदर से जो अज्ञानता है उसको हटाया, उसको चमकाने के लिए परमेश्वर इन दोनों को इस्तेमाल किया, इस्तेमाल किया, आशीष पाया। देखिए आज वैसे हमारे सामने जो जो व्यक्ति को परमेश्वर लेकर आएंगे उनको आप ऐसे ही बनाने वाला बनना है। ऐसे अपुल्लोस के समान उनको भी आप उठाना है, खड़ा करना है। इन दिनों में हम देख रहे हैं आखिरी समय आ चुका है। अभी ऐसे ही लोग मन इधर उधर भटकते हुए घूम रहे, किसी को भी आज वचन के ऊपर मन नहीं है, प्रार्थना के ऊपर मन नहीं, प्रभु के ऊपर एक मन नहीं लग रहा है। तब हम, हमारा मन यहाँ नहीं है तो फिर कहाँ लगा हुआ है? यहाँ नहीं है तो जरूर दूसरा कहीं लगा हुआ है। तब हम क्या करना है? आत्मा में गर्मा गर्म रहते हुए प्रभु के लिए सेवकाई करना है। गर्मा गर्म रहते हुए आपके सामने जो व्यक्ति, जो बच्चे, जो भी आएंगे उसके लिए आप सच्चाई को बताइए। आप जो जो सच्चाई को पाया है, जो जो प्रकाशन को पाया है, आप उनको प्रेम से बताइए, समझाइए, जरूर वो लोग भी आशीष पाएंगे। उसके द्वारा हमें भी बहुत बड़ी आशीष मिलेगा, बहुत बड़ी छुटकारा मिलेगा। इसलिए हमको क्या करना है? आत्मा में गर्मा गर्म रहते हुए प्रभु के लिए सेवा करना है। इन दिनों में, आखिरी समय में हमको क्या नहीं करना चाहिए? निराश होकर बस अभी जो भी है करना है करके हम ऐसे ही ठंडा होकर हम बैठ जाते हैं, ज़रूर हम क्या हो जाएंगे, हम भी ठंडा हो जाएंगे। हमारे पास जो भी लोग आ रहे हैं उसको भी हम ध्यान नहीं देंगे। आज देखिए, सेवकाई मतलब ये मत सोचिए बहुत बड़ा स्टेज में जाकर वो करते हैं वही केवल सेवकाई नहीं। सेवकाई मतलब आपके पास जो जो व्यक्ति को परमेश्वर दे रहे, भेज रहे, आप उनको क्या कीजिएगा, प्रभु में गरमा गरम कीजिए। आपके पास जो तेल है, पवित्र आत्मा का तेल है, उसके ऊपर डालिए, आत्मा में उसको गरम कीजिए। जो भी आपके पास आ रहे उसको आपको क्या करना चाहिए, गरम करना चाहिए। आप बैठकर उसको क्या करना नहीं चाहिए, उसका जो आत्मा में ऐसे टिमटिमा कर चलने वाला दिया को बुझाने वाला नहीं रहना चाहिए। दिया को और भी बढ़ाने वाला, तेल डालने वाला, पवित्र वचन को बताने वाला, सच्चाई को समझाने वाला, सच्चाई का प्रकाशन देने वाला हम बनना है। हम बैठकर ये नहीं करना चाहिए वो बात ये बात ये वो करके आप वचन को छोड़कर दूसरा दूसरा बातों को, अनुभव को, अपने अनुभव को ये सब बताने लगेंगे, क्या हो जाएंगे मालूम है? निराश होते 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 जो सामने वाला का दिया बुझ जाएंगे। लेकिन हम क्या करना चाहिए, उनके अंदर जो आग को हम देख रहे हैं और भी उसको तेज बढ़ाना चाहिए। पवित्र आग को हम देख रहे हैं, जैसे अपुल्लोस के अंदर ये लोग पवित्र आग को देखा, देख कर अकिला प्रिस्किला ने क्या किया, उनको और भी तेल डाला, समझाया परमेश्वर का मार्ग क्या है, परमेश्वर का अधिकार क्या है, यीशु मसीह के द्वारा हमें क्या क्या मिला है, पवित्र आत्मा का अभिषेक के द्वारा हमें क्या क्या मिला है करके हर एक बातों को विवरण से उनको समझाया और भी उसका आत्मा का दिया को जलाया, तेल डाला। तब देखिए वो भी आत्मा में गर्मा गर्म था, उसके अंदर जो अज्ञानता है, उसके अंदर जो नहीं पता, उसको वो लोग ने अच्छे से ठीक ठीक वहाँ सिखाया, समझाया। ये भी अच्छे से उसको सुना, नम्रता से सुनकर वो क्या किया, वहाँ अगाया देश में जाकर उन लोगों को प्रचार करने लगा, समझाने लगा, यीशु ही प्रभु है करके उसी वचन से लेकर, उसी पवित्र शास्त्र से लेकर यहूदी लोगों को बीच में निश्चय करने लगा। आज ऐसे ही अपुल्लोस को हम भी खड़ा करना है, हम भी ऐसे अपुल्लोस के समान उठना है, नम्र होना है, आत्मा में गर्मा गर्म रहना है, सीखने के लिए हमेशा तैयार रहना है। मुझे सब आ गया करके जो व्यक्ति बोलते हैं उनको वहाँ वो लोग वहीं रुक जाते हैं। मुझे और भी सीखना है, मुझे और भी इस वचन के अंदर मैं सीखना है करके जो व्यक्ति नम्रता से सीखते रहेगा वो आगे बढ़ते रहेगा। केवल आगे नहीं बढ़ेगा, बहुत लोगों का आशीष का कारण बनेगा, क्योंकि आत्मा में गर्मा गर्म होना चाहिए। इन दिनों में हम देख रहे हैं, वहाँ एफेस कलीसिया के लिए पौलुस ने लेटर लिखा था, तब क्या बोल रहा है वहाँ, क्योंकि दुनिया में हम देख रहे हैं इतना बुराई की ओर जा रहा है, इतना ऐसे ही आपके पास जो भी दिया है उसको भी ठंडा करने का हवा इस दुनिया में लगा हुआ है। लोगों को गलत उपदेश, गलत शिक्षा कितने आगे बढ़ रहा है। हम ठोकर नहीं खाना है, ठोकर का कारण भी नहीं बनना है, तो हमको क्या करना चाहिए? हम सच्चाई में सामर्थ पाकर, प्रभु में सामर्थ पाकर हम खड़े रहना चाहिए, तभी हम टिक पाएंगे। वहाँ एफेसी लेटर में एफेसी कलीसिया के लिए पौलुस लेटर लिखा, तभी इसी बातों को वहाँ बता रहा है। इसलिए प्रभु में और उसकी शक्ति के प्रभाव में बलवंत बनो। परमेश्वर के सारे हथियार बांध लो कि तुम शैतान की युक्तियों के सामने खड़े रह सकते, क्योंकि हमारा यह मल्ल युद्ध लघु और मांस से नहीं, परंतु प्रधानों से और अधिकारी से और इस संसार के अंधकार के हाकिमों से और उस दुष्टों की आत्मिक सेनाओं से है जो आकाश में है। इसलिए परमेश्वर के सारे हथियार बांध लो कि तुम बुरे दिन में सामना कर सको और सब कुछ पूरा करके स्थिर रह सको। इसलिए हम लोग क्या करना चाहिए? सारे आत्मिक हथियार को बांध कर हम शैतान का सारा युक्ति के ऊपर जय पाना है तो ये सारा हथियार को बांधना है, आत्मिक हथियार को बांधना है। आत्मिक हथियार को बांध कर आप आत्मा में गर्मा गर्म नहीं रहा, जरूर आपका ऊपर शैतान जय पालेगा। इन दिनों में ऐसे ही हो रहा है। इसलिए हमेशा हमको क्या करना चाहिए? सच्चाई में, ये सच्चाई का आग में, यह हमारा सच्चाई क्या है? परमेश्वर का वचन हमारे लिए मार्ग के लिए दिया है, उजाला है, वो हमें रोशनी देता है। इस वचन को हम पकड़ते हुए, सच्चाई प्रकाशन को पाते हुए, आत्मिक जीवन में गर्मा गर्म रहते हुए हम प्रभु के लिए और भी प्रकाश होना है, और भी लोगों को प्रकाश करना है। यही परमेश्वर का इच्छा है।
यहाँ हम यही देख रहे हैं, अपुल्लोस को परमेश्वर ने चुन लिया है। वैसे आज हमारा बीच में भी बहुत अपुल्लोस को परमेश्वर खड़ा करना है। आज अपुल्लोस कहाँ बैठे हैं, आज हमारा मन कहाँ लगा हुआ है, इस वचन को छोड़कर दुनियादारी में ऐसे ही मोह माया में हमारा मन लगा हुआ है, चिप चिपक चिपका हुआ है। आज उसमें से छुटकारा पाकर प्रभु के वचन पर अपना मन लगाना है। पवित्र शास्त्र में हम सामर्थ्य पाकर, हम अनुग्रह पर बल पाकर, परमेश्वर में और उसके शक्ति के प्रभाव में हम बलवंत होकर शैतान का सारा युक्ति के ऊपर हम जय पाने वाले बनना है। हम जब तक आत्मा में हम गर्मा गर्म नहीं रहेंगे, शैतान हमारे ऊपर जय पाते रहेगा। इसलिए मेरे प्रिय भाई बहन, आज आप जहाँ बैठे हो, आज आप उठ जाइए प्रभु के लिए बलवंत बनकर, जैसा ये अपुल्लोस के समान आप भी आत्मिक जीवन में गर्मा गर्म होते हुए प्रभु के लिए सेवकाई करना है। यीशु ही प्रभु है करके ये सच्चाई को हम भी लोगों को बताना है। अनुग्रह में बलवंत होना है, यही परमेश्वर का वचन हमें सिखाता है। इसलिए आत्मिक उन्नति पाना है। प्रभु अपुल्लोस को जैसा उपयोग किया वैसे आज हमें भी उपयोग करेंगे। हम भी हमेशा प्रभु के लिए उपयोग पात्र बनकर तैयार रहना है। प्रभु हमें इस वचन के द्वारा आशीष करेंगे। स्वर्गीय पिता, मैं धन्यवाद करती हूँ आपका पवित्र वचन के लिए। प्रभु हमेशा प्रभु हम तैयार रहकर आपके लिए गर्मा गर्म रहकर हम आपके लिए सेवकाई करने के लिए सबको आप उपयोग पात्र बनाइए पिता। कोई भी प्रभु किसी जाल में ना फंसे, किसी प्रभु संसार का मोह माया में ना फंसे पिता, दूसरे को टोकर का कारण ना बने पिता। हम बहुत लोगों को आशीष का कारण बने, प्रभु में लेकर आने वाले बने, प्रभु में लोगों को बनाने वाला, खड़ा करने वाला बने पिता। हम इस्तेमाल कीजिए। जैसा अकिला प्रिस्किल्ला को अब अपुल्लो को प्रभु खड़ा खड़ा होने के लिए इस्तेमाल किया, वैसे हमें भी इस्तेमाल कीजिए। कलीसिया के अंदर ऐसे प्रभु अपुल्लोस को प्रभु पहचानने के लिए इस्तेमाल कीजिए। ऐसे लोगों को प्रभु मुलाकात कीजिए पिता। ऐसे जो हमारे सामने जो अपुल्लोस को प्रभु आप लेकर आ रहे हो पिता, उसको भी प्रभु हम अच्छी तरह से जानकर उसको प्रभु में बनाने के लिए हमें सबको आशीष कीजिए। प्रभु इस वचन को प्रभु सुनने वाला हर एक व्यक्ति को आप आशीष कीजिए। यीशु मसीह के नाम से मांगती हूँ पिता, आमीन।